दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Phylogenetic Tree से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट टॉपिक Monophyletic Paraphyletic और polyphyletic Tree के बारे में डिटेल से जानेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसी के साथ साथ जानेंगे कि हम कैसे Phylogenetic Tree को रिप्रेजेंट करते हैं और Phylogenetic Tree कितने प्रकार के होते हैं और फाइलोजेनेटिक्स जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे मैं आपको एनिमेशन के थ्रू समझाऊंगा और आप उसे अच्छे से समझ पाएंगे। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को आप ध्यान से देखेगा और पूरा देखेगा। तो जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जो Phylogenetic Tree होते हैं इसमें हम डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के बीच विजुअल रिप्रेजेंटेशन करते हैं और ये जो विजुअल रिप्रेजेंटेशन होता है वो दिखाता है कि उनका जो इवोल्यूशन हुआ है कॉमन एंसेस्टर से वह किस प्रकार से हुआ है। तो इस तरह से देखा जाए तो phylogenetic trees are hypothesized reconstruction of evolutionary history, यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो Phylogenetic Tree होते हैं हमें एग्जैक्ट जो इवोल्यूशन हुआ है या जो एग्जैक्ट एंसेस्टर है उनके बारे में तो नहीं बताता, लेकिन ये एक तरह से रिलायबल तरीका होता है कि जो डिफरेंट स्पीसीज़ है उनके बीच क्या सिमिलरिटी है और क्या डिफरेंस है। तो नीचे आप एक Phylogenetic Tree देख सकते हैं, नीचे देख सकते हैं कि ये लिखा हुआ है रूट नोड और ये जो रूट नोड है ये एक कॉमन एंसेस्टर है टैक्सॉन ए, बी और सी के लिए। तो यहाँ पर जो टैक्सॉन ए और बी हैं ये सिस्टर ग्रुप है, यानी कि इनमें आपको सिमिलरिटी देखने को मिलेगा, जबकि जो टैक्सॉन सी है ये एक तरह से आउट ग्रुप है जिसका जो कैरेक्टर है वो ए और बी से नहीं मिलेगा। तो आइए मैं आपको इस पॉइंट को एनिमेशन के थ्रू समझाता हूँ। तो यहाँ पर एक क्लैडोग्राम दिया गया हुआ है और यहाँ पर तीन डिफरेंट स्पीसीज ए, बी और सी है। तो यहाँ पर बी और सी जो है वो क्लोजर रिलेशनशिप रिप्रेजेंट करते हैं क्योंकि इनका जो एंसिस्टर है वो कॉमन है। तो इस तरह से देखा जाए यहाँ पर बी और सी एक दूसरे के क्लोज हैं। अगर आप स्पीसीज ए, बी और सी इन तीनों को ध्यान से देखें तो ए और बी एक दूसरे के क्लोज हैं और ए और सी एक दूसरे के क्लोज हैं। और एक तरह से देखा जाए तो ए, बी और सी एक दूसरे के क्लोज हैं, लेकिन बी और सी सबसे ज़्यादा क्लोज हैं। अब इस बात को हम समझते हैं इस एग्जाम्पल के थ्रू। तो एक ब्रदर है और एक सिस्टर है, तो ब्रदर और सिस्टर एक दूसरे से बहुत अधिक क्लोज हैं। और वहीं अगर हम बात करें कज़न की, तो इन दोनों का जो रिलेशनशिप है वो कज़न से थोड़ा सा अलग है।
तो इस तरह से ब्रदर और सिस्टर क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज है। और यहाँ पर मैं बता दूँ कि क्लेडोग्राम अगर हम बना रहे हैं तो इनका जो पोजीशन है वो मैटर नहीं करता, यानी कि हम इन्हें एक तरीके से और भी बना सकते हैं। अगर हम सिस्टर को इधर कर दें, ब्रदर को इधर कर दें, तो इनका जो रिलेशनशिप है कज़न से वही रहेगा। या फिर अगर हम कज़न का पोजीशन चेंज कर दें तो भी रिलेशन वही रहेगा। तो जब भी हम क्लेडोग्राम को रिप्रेजेंट करते हैं तो हम उन्हें कई तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं और आपको डाउट होता है कि ये डिफरेंट क्लेडोग्राम है। तो इस तरह से देखा जाए तो अगर हम प्रीवियस एग्जांपल को देखें तो उसके लिए हम क्लेडोग्राम कुछ इस तरह से तैयार कर सकते हैं। तो जो कज़न है वो ए है, ब्रदर बी है और सिस्टर सी है। तो अगले क्लेडोग्राम में हमने क्या किया है कि ब्रदर और सिस्टर के पोजीशन को चेंज कर दिया है। तो दोनों ही क्लेडोग्राम एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। तो इस तरह से आपने देखा कि हम Phylogenetic Tree के द्वारा एंसिस्टर से जो उनके डिसेंडेंट हैं उनका उनसे रिलेशन पता लगा सकते हैं। तो जैसा कि ये नीचे की तरफ एंसिस्टर है और उनके कौन-कौन से डिसेंडेंट हैं उनका हम पता लगा सकते हैं। तो ये जो एंसिस्टर है एक तरह से ये पेरेंट्स है और जो डिसेंडेंट हैं वो उनके किड्स हैं। तो इस Phylogenetic Tree से जुड़े हुए थ्री टर्म है जो कि बड़े इंपॉर्टेंट है और ये हैं मोनोफाइलेटिक ग्रुप, पैराफाइलेटिक ग्रुप और पॉलीफाइलेटिक ग्रुप। और आपके एग्जाम में इन तीनों के डेफिनेशन पूछे जाएंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए एक एक करके समझते हैं कि ये तीनों हैं क्या। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मोनोफाइलेटिक ग्रुप की। तो इसमें क्या होता है, it is made up of an ancestor species and all its descendants, यानी कि संपूर्ण परिवार। तो इसमें क्या होंगे, इसके एंसिस्टर भी होंगे और इससे जुड़े हुए जितने भी इसके डिसेंडेंट हैं वो भी होंगे। या फिर हम इस तरह से कह सकते हैं कि पेरेंट्स भी होगा और उसके जितने भी किड्स होंगे वे सभी होंगे। अगला है पैराफाइलेटिक ग्रुप। तो पैराफाइलेटिक ग्रुप क्या कह रहा है, it includes the common ancestor but not all of its descendants. तो आइए मैं समझाता हूँ। मान लीजिए ये एंसिस्टर हैं और ये इसके सभी डिसेंडेंट्स हैं, ठीक है। तो पैराफाइलेटिक में होता क्या है कि हम एंसिस्टर तो सभी लेंगे लेकिन सभी डिसेंडेंट को नहीं लेंगे, यानी कि हम कुछ डिसेंडेंट को क्या करेंगे, स्किप कर देंगे। जैसा कि हमने ऊपर की ओर देखा कि हमने एंसिस्टर और डिसेंडेंट सभी को लिया, ठीक है, लेकिन पैराफाइलेटिक में करते क्या है कि हम एंसिस्टर तो सभी लेते हैं लेकिन डिसेंडेंट कुछ लेते हैं, कुछ को स्किप कर देते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉलीफाइलेटिक ग्रुप की। It does not include the common ancestor but include descendants. तो इसमें हम क्या करेंगे, एंसिस्टर यहाँ पर हमने दो ले लिया, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो डिसेंडेंट है डिसेंडेंट तो हम सभी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम एंसिस्टर को छोड़ सकते हैं। यानी कि जब हम दो अलग अलग कॉमन एंसिस्टर को छोड़ दें और सभी डिसेंडेंट जो अलग अलग डिसेंडेंट है उनको ले लेते हैं, उसको हम बोलते हैं पॉलीफिलेटिक ग्रुप। तो मोनोफाइलेटिक में क्या है कि एंसिस्टर भी आएगा और डिसेंडेंट भी आएंगे, ठीक है। पैराफाइलेटिक में क्या है कि एंसिस्टर सभी आएंगे लेकिन सभी डिसेंडेंट नहीं आएंगे। और पॉलीफाइलेटिक में क्या होगा कि डिसेंडेंट सभी आएंगे पर एंसिस्टर सभी नहीं आएंगे। तो आइए मैं आपको Phylogenetic Tree के थ्रू सभी टर्म को समझा देता हूँ। तो मोनोफाइलेटिक ग्रुप में होता क्या है, तो यहाँ पर आप ब्लू बॉक्स में देख सकते हैं, आपको मोनोफाइलेटिक दिखेगा। तो यहाँ पर ये जो रेड कलर से सर्कल है ये कॉमन एंसिस्टर है और इसके डिसेंडेंट है एच, आई और जे। तो जब हम कॉमन एंसिस्टर और उसके सभी डिसेंडेंट को लेते हैं तो उसको हम बोलते हैं मोनोफाइलेटिक। तो ब्लू बॉक्स में सभी मोनोफाइलेटिक है। यहाँ पर ऊपर की ओर आप पैराफाइलेटिक देख सकते हैं पिंक बॉक्स के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर जो रेड सर्कल से ये कॉमन एंसिस्टर है ए, बी, सी और डी का। लेकिन जब हम फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप पढ़ रहे हैं तो हमने ए को क्या किया हुआ है, छोड़ दिया हुआ है। तो जब हम किसी डिसेंडेंट को छोड़ दें और सभी एंसिस्टर को लेके चले तो उसे हम बोलते हैं पैराफाइलेटिक ग्रुप। वही हम बात करें पॉलीफाइलेटिक ग्रुप की, तो आप येलो बॉक्स में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ई, एफ और जी दिखेंगे, ये सभी डिसेंडेंट है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ई और एफ का जो एंसिस्टर है वो अलग है और वहीं जी का जो एंसिस्टर है वो अलग है। तो यहाँ पर हम जब ई, एफ और जी यानी कि केवल डिसेंडेंट को लेंगे और इनके एंसिस्टर को नहीं लेते तो उसे हम बोलते हैं पॉलीफाइलेटिक ग्रुप। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि मोनोफाइलेटिक, पैराफाइलेटिक और पॉलीफाइलेटिक क्या होता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि Phylogenetic Tree को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो फाइलोजेनेटिक जो ट्री होता है उसे हम दो तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। पहला है वर्टिकल क्लेडोग्राम और दूसरा है हॉरिजॉन्टल क्लेडोग्राम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वर्टिकल क्लेडोग्राम दिया गया है, ठीक है। और वहीं आप देख सकते हैं कि इसी क्लेडोग्राम को हम हॉरिजॉन्टली भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो दो तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है क्लेडोग्राम को, या फिर कह सकते हैं कि Phylogenetic Tree को, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि Phylogenetic Tree कितने प्रकार के होते हैं। तो Phylogenetic Tree जो होते हैं मेनली टू टाइप के होते हैं। फर्स्ट है रूटेड ट्री और दूसरा है अनरूटेड ट्री। तो जो रूटेड ट्री होते हैं उनमें एक सिंगल नोड होता है जिसे हम कॉमन एंसेस्टर कहते हैं, और उसी कॉमन एंसेस्टर से अलग-अलग पाथ लीड होते हैं, यानी कि अलग-अलग इवोल्यूशनरी जो डिसेंडेंट होते हैं वो लीड करते हैं, यानी कि निकलते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर नीचे फिगर में देख सकते हैं, यहाँ पर एक रूटेड यानी कि कॉमन एंसेस्टर है और इसी से निकलने वाले अलग-अलग उसके डिसेंडेंट हैं ए, बी और सी, डी। वहीं हम बात करें अनरूटेड ट्री की, तो इनमें कोई कॉमन एंसेस्टर नहीं होता।
जैसा कि आप राइट साइड में देख सकते हैं कि ए, बी, सी और डी दिए गए हैं, तो इनमें कोई कॉमन एंसेस्टर पता नहीं चल रहा है। तो इस तरह का जो Phylogenetic Tree होता है उसे हम बोलते हैं अनरूटेड ट्री। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का ये टॉपिक खत्म होता है। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।